हमीरपुर के नए एसपी अर्जित सेन ठाकुर ने पदभार संभालते ही पुलिस विभाग को चुस्त दुरुस्त करने की बात कही है। पहले दिन ही अर्जित सेन ने पुलिस थाना अध्यक्षों के साथ आपात बैठक करके जिला भर में कानून व्यवस्था दुरुस्त करने के निर्देश जारी किए हैं। एसपी अर्जित सेन ठाकुर ने क्राइम पर नकेल कसने के लिए जनता का सहयोग मांगा है। साथ ही एसपी अर्जित सेन ने नशे पर काबू पाने के लिए ठोस रणनीति बनाकर काम करने की बात कही। एसपी अर्जित सेन ठाकुर ने कहा कि मेरी प्राथमिकता यातायात व्यवस्था दुरुस्त रखने के साथ साथ नशा करके गाड़ी चलाने वालों पर शिकंजा कसना है। उन्होंने बताया कि कानून व्यवस्था दुरुस्त रखने के साथ पब्लिक और पुलिस के बीच सहयोग बना रहे, इसके लिए काम किया जाएगा। अर्जित सेन ठाकुर ने कहा कि नशा समाज के लिए जहर बना हुआ है और इससे युवाओं को बचाने के लिए एक मुहिम के तहत काम किया जाएगा ताकि जड़ से नशे को उखाड़ा जा सके।
पूर्व मैंने आज ही ज्वाइन किया है तो मैं ये अभी मीटिंग भी ले रहा हूँ अपने कर्मचारियों के साथ और सीनियर ऑफिसर्स के साथ। तो अभी जितना हमने डिस्कस किया उसके हिसाब से सबसे पहले तो मैं ये चाह रहा हूँ कि मुझे सपोर्ट मिले हमीरपुर वासियों की ओर से भी और सभी लोगों से कि हमारे रोड्स जो हैं हमीरपुर की वो सेफ़ रहें, क्योंकि road safety will be my first priority as of now, जिसमें हम ज़ीरो टॉलरेंस मोबाइल पे फ़ोन करना, मतलब मोबाइल यूज़ करना गाड़ी चलाते समय, शराब पी के गाड़ी चलाना और इन सब चीज़ों पे हमारा फोकस रहेगा। तो सबसे पहली प्राथमिकता तो ये है, क्योंकि इस पे हिमाचल पुलिस में डीजी साहब सबका प्रायोरिटी भी यही है और हमारी भी प्रायोरिटी है कि एक्सीडेंट्स जो हैं वो कम हों और ख़ासकर जो ड्रंक एंड ड्राइविंग के कारण है कारण एक्सीडेंट होते हैं वो कम हो। तो इसीलिए मैं अपने जो एस एच ओज़ और सीनियर ऑफिसर्स हैं उनको भी यही डिस्कशन में यही बता रहा हूँ कि भी आप जितना हो सके, हालांकि हमीरपुर पुलिस काफ़ी एक्शन ले रही है इस पर भी, बट हमारे ड्रंक एंड ड्राइविंग पे हम ज़्यादा एक्टिव रहेंगे। इसके अलावा ऑन लॉन्ग टर्म हम चाहेंगे कि मोरलेस कानून व्यवस्था बिल्कुल ठीक रहे जिस तरह की भी है। और एक एरिया ऑफ फोकस जो हमारा खासकर इससे अलग रहेगा अपने नॉर्मल कोर वर्क के अलावा, वो रहेगा पब्लिक और पुलिस के बीच में इंटरेक्शन बढ़ाना, ताकि हमारा जो ट्रस्ट है, डेफिसिट, ट्रस्ट डेफिसिट जिसको बोलते हैं, वो कम से कम हो और हमको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन उनसे मिले और हम उनकी मदद ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें।
हाँ सर नशे और।
नशा जो है वो ऑब्वियसली एक समस्या है और इसकी डिमांड एंड सप्लाई दोनों कम करना बहुत आवश्यक है। पुलिस इस पूरे सिस्टम का एक हिस्सा है। इसमें टीचर्स, क्या बोलते हैं पेरेंट्स और बाकी अन्य डिपार्टमेंट्स, हेल्थ, एजुकेशन जितने भी हैं, उन सबको मिल के एक तरह का स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। युवा केंद्र, यूथ एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट्स, इन सबको एक इकट्ठा वो करना पड़ेगा ताकि एक तरफ से डिमांड कम हो और दूसरी तरफ से हम सप्लाई करने सप्लाई को कम से कम करने की कोशिश करेंगे। तो ये कोलैबोरेट करना हमारी प्राथमिकता रहेगी, जिस पे हम आगे फ्यूचर में कोई ना कोई स्ट्रेटजी ज़रूर बनाएंगे और आपसे शेयर करेंगे।